नमस्कार, Startup Mantra में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं Mansee Dave और Startup जगत से जुड़ी कई सारी बारीकियां लेकर वापस आपके बीच हाजिर हूं। आज का Startup Mantra है टेक्नोलॉजी पैक्ट। जी हाँ, भारत ने टेक्नोलॉजी के इम्पोर्टेंस पिछले कुछ सालों में समझी है और टेक्नोलॉजी को बेहद अच्छे तरीके से डेवलप किया है, अडॉप्ट किया है, अडेप्ट किया है और एक्सेप्ट भी किया है। और इसी का जीता जागता उदाहरण है कि कई सारे technologies just like AI, chat GPT, ये सारी की सारी चीज़ें जैसे जैसे डेवलप होती गई दुनिया में, भारत ने, देश ने भी इसको काफ़ी हद तक अडेप्ट करने की कोशिश की है। ज़माना बदल रहा है, बदलते हुए ज़माने के साथ हमें भी बदलना है और बदलते हुए ज़माने में टेक्नोलॉजी है जो कि हर रोज़ कुछ नया दिखा रही है। इस टेक्नोलॉजी के ज़माने में आज के Startup Mantra में हम इसी मुद्दे पर, इसी टॉपिक पर बातचीत करने वाले हैं। कुछ Startup से हम जुड़ेंगे जो कि टेक्नोलॉजी से आगे बढ़ रहे हैं और टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट को लेकर चल रहे हैं और अपनी जो Startup की जर्नी है उन्हें आगे बढ़ा रहे हैं। और साथ ही शुरुआत एक ऐसे मुद्दे से करने जा रहे हैं जिसने इन दिनों काफ़ी हद तक चर्चा दिखाई है, ONDC यानी कि open network for digital commerce. दरअसल ये एक ऐसा डिजिटल कॉमर्स नेटवर्क है जो कि अपने प्लेटफॉर्म पर बायर्स और सेलर्स के लिए कई सारे अपॉर्चुनिटीज़, कई सारे डेवलपमेंट्स लेकर आ रहा है। Exactly open network for digital commerce एक ऐसी तकनीक है जिसके लिए ये भी कहा जा रहा है कि एक रेवोल्यूशन लेकर आ सकती है और एग्जिस्टिंग बिग प्लेयर्स जो हैं उन्हें भी काफ़ी हद तक बड़ा कंपटीशन दे सकती है। अब ये तो एक नया टेक्नोलॉजी है जो कि शुरू ही हुई है या कह सकते हैं कि एडवांसमेंट स्टेज पर आई है। अब इसकी स्टोरी आगे कितनी बड़ी होगी या फिर एग्जिस्टिंग प्लेयर्स के लिए रिस्क है या नहीं, वो तो काफ़ी जल्दी है कहना। लेकिन open network for digital commerce है क्या, ये एक बार समझते हैं हमारे सहयोगी शरद से।
जी बिल्कुल, ONDC जो है स्मॉल फॉर्म में रहने वाला है और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ये गवर्नमेंट के द्वारा जो है एक नई ई कॉमर्स नेटवर्क आई है। याद रखिए ये ऐप नहीं है, ई कॉमर्स नेटवर्क है और इसमें जो है आप बाइंग सेलिंग कर सकते हैं ग्रॉसरीज़ का और रेस्टोरेंट के भी ऑर्डर्स आ सकते हैं। और हाल ही में जो इंटरेस्ट आया है वो आपके रेस्टोरेंट स्पेस में देखने मिली है। अब ये चैलेंज क्या करेगी Startups में, जोमेटो और स्विगी जिसके पास दोनों का मेजर होल्डिंग है पूरे भारत के फूड डिलीवरी मार्केट में, उसको चैलेंज कर सकती है। और शुरुआत में जो है बहुत सारे वो बेनिफिट्स भी दे रहे हैं कंज्यूमर्स को, तो इसके कारण क्या है थोड़ी सी जो है आप कह सकते हैं ऑडियंस जो है मूव कर रही है इस सेगमेंट में। अब याद रखिए एक प्राइस वॉर भी आया है क्योंकि शुरुआत में वो डिलीवरी फ़ीस नहीं चार्ज कर रहे हैं। लेकिन कौन से Startups है जो इन्हें जो है ऑर्डर कर सकते हैं, आप Paytm, magic pin, Meesho, PhonePe जैसे ऐप्स में जो है ONDC के थ्रू आप ऑर्डर कर सकते हैं अपने नेटवर्क में। लेकिन कुछ कुछ Startups है जो ONDC को हेल्प कर रहे हैं सामान लाने आने में, रेस्टोरेंट ऑर्डर हो, ग्रॉसरी ऑर्डर हो, ये इंक्लूड करते हैं। शैडो फैक्स।
लोड शेयर और डंजो जैसे स्टार्टअप्स। इसके अलावा जो एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये बड़ी डिसरप्शन देखने मिल सकती है और आगे जाते हुए प्राइसिंग में भी जो है एक अच्छी कंट्रोल देखने मिल सकती है। लेकिन ये एक डेवलपिंग स्टेज है because अभी पायलट प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं ओएनडीसी में। और इसके अलावा प्राइसेस की बात करें तो हमने जो है थोड़ी सी ट्रैक की प्राइसेस, हमने कंपेयर की कि ओएनडीसी से ऑर्डर करें और अगर जोमेटो स्विगी से करें तो प्राइस डिफरेंशियल क्या आ रहा है। अलग अलग क्यूएसआर ब्रांड्स ले लीजिए आप, आप, आप जोमेटो में ले लीजिए, आप पिज़्ज़ा हट ले लीजिए, मोमो I am ले लीजिए, ये सारे सेगमेंट्स में हमने देखा 30 से लेकर 80 परसेंट तक जो है प्राइस डिफरेंशियल आ रहा है। लेकिन ये क्या हमेशा रहने वाली है, ये एक सबसे बड़ा सवाल रहने वाला है। लेकिन एक चीज़ याद रखिए कि अभी शॉर्ट टर्म में जो एक्सपर्ट्स का मानना है कि अभी प्राइस वॉर जो है जारी रहेगा और एक ऑल्टरनेट चैनल भी बनने वाला है, पर लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी पे इस चीज़ पे सवाल भी उठ सकते हैं।
Startup Mantra में आज हम बात करने जा रहे हैं देश की leading indigenous deep tech solution provider company MapmyIndia से। जी हाँ, MapmyIndia की Growth Story अपने आप में ही काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इनकी इनोवेशन उतनी ही इंटरेस्टिंग है और साथ ही इनके फाइनेंशियल्स यानी कि लगातार इनके नतीजे जो तिमाही दर तिमाही आ रहे हैं वो कंपनी की ग्रोथ और डेवलपमेंट को बयां करते हैं। MapmyIndia के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और CEO Rohan Verma हमारे साथ जुड़ गए और रोहन की स्टोरी भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि Maps & Location Technology के जरिए दुनिया को बेहतर बनाने का लक्ष्य रोहन ने देखा, ये सपना रोहन ने देखा और ये साकार किया रोहन ने जब वो महज 19 साल के थे, 19 इयर्स ऑफ एज, और उन्होंने India's first interactive internet mapping portal तैयार किया। रोहन, आपका शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपना समय देने के लिए। शुरुआत मैंने आपसे की है तो आप ही की जर्नी मैं समझना चाहूंगी और साथ ही ये भी जानना चाहूंगी कि आज की MapmyIndia और MapmyIndia की सक्सेस स्टोरी को हम सब जानते हैं, लेकिन आपने शुरुआत जब की, कौन सी कौन सी चीज़ें थीं, कौन से चैलेंजेस थे, कौन से स्ट्रेंथ्स थे जिन्होंने आपको काफ़ी हद तक मदद किया?
धन्यवाद मुझे अपने शो पे बुलाने के लिए। कंपनी की शुरुआत का श्रेय तो एक्चुअली मेरे पेरेंट्स का जाता है, जिन्होंने उन्नीस सौ पंचानवे में इन्विजन किया था कि समडे हर डेटा का अस्सी प्रतिशत डेटा का लोकेशन का कंपोनेंट होगा और ये Maps & Location के द्वारा इनफाइनाइट बेनिफिट्स, मतलब कि, अ, अनंत बेनिफिट्स और फायदे लोगों को आ सकते हैं, आ सकता है। और क्योंकि भारत में उस समय डिजिटल Maps नहीं थे, अ, उन्नीस सौ पचानवे में, तो उन्होंने ये प्रण लिया कि हम भारत के लिए एक डिजिटल मैप डेटा प्रोडक्ट बनाएंगे और लाखों किलोमीटर वॉक और ड्राइव करेंगे हम, हमारी टीम डेटा कलेक्ट करते हुए और भारत का डिजिटल नक्शा बनाने के लिए। ये बहुत बड़ा उन्होंने एफर्ट मारा और जब 2004 में मैं इन्वॉल्व हुआ तो उन्होंने कहा था कि देखो ये इंटरनेट का वर्ल्ड अब आ रहा है, जैसे आजकल एआई का वर्ल्ड आ रहा है, उस समय इंटरनेट का वर्ल्ड आ रहा था। इन्होंने कहा ये सारे Maps को इंटरनेट पे डालो और टेक्नोलॉजी सॉल्यूशंस बनाओ जिससे कि ज्यादा से ज्यादा लोग को ज्यादा से ज्यादा फायदे मिल पाए। तो वहां से शुरुआत हुई ये deep tech digital maps product and platform company की, जिसका, जिसका आज एक सक्सेस हुआ है, लेकिन शुरुआत तो 20, 25, 30 साल पहले से सब हम लगे हुए हैं उसमें।
बिल्कुल, तो इस शुरुआत या कह सकते हैं कि सक्सेस स्टोरी की नींव जो है आपके पेरेंट्स ने डाली और उसके बाद उसे और ज़्यादा डेवलप और इनोवेट किया आपने। लेकिन साथ ही आज की स्थिति को अगर देखें, सिनेरियो आज के अगर देखें, आपने अपने कमेंट्स में लगातार ये बताया कि आप एक्सपेंशन को लेकर काफ़ी हद तक इंटरेस्टेड हैं, कंज्यूमर ऐप में आप काफ़ी हद तक इनोवेशंस करना चाहते हैं और गैजेट स्पेस पर भी फोकस है आपका। यहाँ पर किस तरह की ग्रोथ पोटेंशियल आगे आपको दिख रही है, ये बताएं।
बिल्कुल, जो कोर Business हमारा है वो तो बी टू बी और B to B to C है, मतलब कि automotive companies, corporates, government, tech companies, जो हमारे साढ़े आठ सौ प्लस बड़े बड़े कस्टमर्स है, जहां से हमें मेन Business आता है। लेकिन जो कंज्यूमर मार्केट है उसमें लगभग हम एस्टिमेट करते हैं 20 करोड़ प्लस गाड़ियां या 20 करोड़ प्लस कंज्यूमर्स, ये हमारे गैजेट्स और हमारे ऐप को यूज कर सकता है, जो मैपल्स ऐप है और मैपल्स गैजेट्स जो ट्रैकर्स है, डैश कैमरास है, इंफोटेनमेंट सिस्टम्स है या स्मार्ट हेलमेट किट्स है। ये इनसे road safety, navigation, hyper local services, mapping, tracking, ये सब के फायदे उनको मिलेंगे। तो जब 20 करोड़ प्लस का मार्केट सामने है और उसी के लिए हम you know मेहनत कर रहे हैं कि लॉन्ग टर्म में बी टू बी के साथ जो बी टू सी Business बन सकता है वो भी काफी Business अच्छा बन सकता है और इन दो इंजन्स पर कंपनी आगे फायर कर सकती है।
बिल्कुल पोटेंशियल मार्केट है और ये नज़र आ रही है आपके फाइनेंशियल्स में। कंग्रेचुलेशंस, काफ़ी strong outstanding set of numbers post किए हैं आपने। एफ वाई ट्वेंटी थ्री में ही हमने देखा सॉलिड ग्रोथ देखने को मिली ऑलमोस्ट 40% की। ये ग्रोथ रेट कितनी सस्टेनेबल है एफ वाई ट्वेंटी फोर के लिए और आगे के लिए गाइडेंस अगर आप शेयर करना चाहें।
बिल्कुल, देखिए रेवेन्यू ग्रोथ जैसे आपने कहा 40% प्लस था, इबिटा मार्जिन्स भी 40% प्लस और पैट मार्जिन्स भी हमारे 34% के आसपास थे, 30% प्लस। तो ऑर्डर बुकिंग भी अगर देखिए या ऑर्डर बुक जो हम कहते हैं, जिसके बेसिस पे फ्यूचर Business का बिलिंग, रेवेन्यू, कलेक्शन का एक आइडिया आता है, वो साल के शुरुआत में 699 करोड़ था और साल के एंड में, मतलब एफ वाई ट्वेंटी थ्री के एंड में हम आ, बैठे हैं 918 करोड़ के ओपन ऑर्डर बुक पर। तो ये जो ओपन ऑर्डर बुक है जो कि 3 से 5 साल में you know on average exhaust होता है या एग्जीक्यूट होता है, तो इससे एक आइडिया लगेगा कि कंपनी का सस्टेन्ड ग्रोथ भी 40% प्लस आराम से हो सकता है या मेहनत करके उसको और भी बढ़ा सकते हैं। तो हमारी यही एफर्ट्स हैं कि हम रेवेन्यू ग्रोथ को भी 40% प्लस रखें और उससे हम you know future के ग्रोथ के लिए भी काम कर रहे हैं और शॉर्ट टर्म के लिए भी काम कर रहे हैं।
रोहन, अब बात करते हैं एक्सपेंशन प्लान्स की और साथ ही एक्विजिशंस की। क्या कोई कारोबार विस्तार को लेकर क्या प्लान्स होंगे?
uh, अभी के लिए हम फोकस्ड हैं जो हमने पास्ट एक डेढ़ साल में सेवेंटी सिक्स परसेंट एक्वायर किया एक आईओटी कंपनी में जी ट्रोपी या एक ड्रोन कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया और एक consumer travel commerce travel AI company में हाइपर लोकल सर्विसेज कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया। तो इन सब इन्वेस्टमेंट्स को हम Business रिटर्न्स में कन्वर्ट करने के लिए मेहनत कर रहे हैं। तो अभी हम फोकस्ड है कि ये बिजनेसेस जिसमें हमने इनऑर्गेनिक या आप कहिए तो एक्चुअली ऑर्गेनिक ही इन्वेस्टमेंट्स है, बहुत कम पैसे हमने डाले, आ, उनको हम कंसोलिडेट करके ग्रो करें, लेकिन अभी कोई इमीडिएटली हमारे होराइजन पे नहीं है।
Absolutely, which is a very rational approach. लेकिन ऑर्डर बुक की स्थिति अगर देखें, पिछले साल भी ऑर्डर बुक काफ़ी स्ट्रांग रही और आउटलुक आगे चलकर इस वित्त वर्ष के लिए ऑर्डर बुक का किस तरह से नजर आ रहा है, कौन से सेगमेंट्स हैं जो सबसे ज़्यादा ग्रोथ को ड्राइव कर रहे हैं?
बिल्कुल, प्रोडक्ट वाइज आप कहिए तो दो सेगमेंट्स है, मैप लेड और आईओटी लेड। दोनों के इनफाइनाइट यूज केसेस पोटेंशियल है अक्रॉस इंडस्ट्री वर्टिकल्स, और इंडस्ट्री वर्टिकल्स को भी हम दो भाग में काइंड ऑफ डिवाइड करते हैं, automotive and mobility tech and consumer tech and enterprise digital transformation, जिसमें कि एंड कस्टमर्स होते हैं ऑटोमोटिव कंपनीज, न्यू एज के जो टेक्नोलॉजी कंपनीज हैं, ई कॉमर्स के या कंज्यूमर ऐप के, ट्रेडिशनल बिजनेसेस, कॉर्पोरेट्स, चाहे बीएफएसआई, एफएमसीजी या गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन जो कि सेंटर, स्टेट या लोकल लेवल पे होते हैं। तो सेगमेंट वाइज अगर देखें तो सब जगह हम अपॉर्चुनिटीज देख रहे हैं, चाहे ऑटोमोटिव ओईएम्स में हम ईवी हो या कनेक्टेड व्हीकल या आजकल जो एडास इनेबल्ड व्हीकल्स आ रहे हैं वहां पे हमारे सॉल्यूशंस, गवर्नमेंट में जो डिजिटल गवर्नेंस, जियोस्पेशियल इंफ्रास्ट्रक्चर पे फोकस है, आईओटी पे फोकस है, उस पे हम Business देख पा रहे हैं, ड्रोन बेस्ड सॉल्यूशंस का फोकस देख पा रहे हैं, और जो न्यू एज टेक कंपनीज हैं जो हमारे Maps और एपीआईज के बदौलत अपने अपने ऐप्स को इम्प्रूव कर पा रहे हैं, या ट्रेडिशनल बिजनेसेस जिनका pure play digital transformation agenda है, सब जगह हम ग्रोथ देख रहे हैं। और हम हम I guess हमारी जो डिफरेंट टीम्स हैं वो डिफरेंट सेगमेंट्स को ग्रो करने के लिए लगे हुए हैं।
इस इंटरव्यू की शुरुआत में ही एआई का जिक्र किया आपने, बदलती टेक्नोलॉजी का जिक्र किया आपने, और आपका Business भी आ, कह सकते हैं कि एक टेक्नोलॉजी हैवी Business है। तो लगातार टेक्नोलॉजी में जो एडवांसमेंट हो रहे हैं, जो बदलाव हो रहे हैं और नई नई टेक्निक्स जो आ रही हैं, टेक्नोलॉजी जो आ रही है, इसे आप किस तरह से कोप कर रहे हैं और इस पर आपका आउटलुक क्या है?
बिल्कुल, एक्चुअली हमारी कंपनी का जो कोर स्ट्रेंथ है, जो 28 साल से कंटिन्यूअस हैवी इंटेलेक्चुअल कैपिटल और टाइम बेस्ड रिलेंटलेस इनोवेशन करने की जो हमारी ट्रैक रिकॉर्ड है, उसी से हम जो डीप टेक प्रोडक्ट्स और प्लेटफॉर्म्स बनाते हैं जो कि मार्केट के लीडिंग है, नॉट जस्ट इंडिया कंपेटिटर्स से बट वर्ल्ड के कंपेटिटर्स से हम compete कर पाते हैं इफेक्टिवली, उनसे बेटर सोल्यूशन बनाते हैं। यही हमारा कोर सीक्रेट या सक्सेस का, का रीजन है। तो डिजिटल Maps में हम सिर्फ टू डी मैप नहीं जो बाकी लोग बात करते हैं, हम three dimensional high definition real time updating, मतलब टाइम डायमेंशन मतलब फोर्थ डायमेंशन और मेटावर्स रेडी जो Maps हैं, जो कि इमर्सिव टाइप के Maps हैं, वो हम बना रहे हैं यूजिंग ऑल द टेक्नोलॉजी, चाहे वो रोड से 360 डिग्री कैमरा हो, ड्रोन से हो, सैटेलाइट डेटा लेके हो, लेजर पॉइंट क्लाउड डेटा लेके हो और एआई अप्लाई करके एडवांस डिजिटल Maps. तो कोर हमारा डीप टेक है, उसमें हम लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को हर समय यूज करते हैं अपने प्रोडक्ट्स को एनहांस करने को, और इनफैक्ट हम ही खुद ही कस्टमर्स को लेटेस्ट टेक्नोलॉजी देते हैं जो कि वो यूज करके एडवांस सॉल्यूशंस अपने लिए बना सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये हमारा जो इनोवेशन साइकिल है, ये हमें कॉन्फिडेंस देता है कि हम आज के लिए भी बने हैं, लेकिन हम तीन, पांच, सात साल के लिए भी बरकरार रहेंगे।
Rohan, before we end this interview या before I let you go, Startup Mantra में हम uh, आपका मंत्र जानना चाहेंगे और uh, हमारे माध्यम से आपको सुन रहे uh, उन लोगों को जो कि हो सकता है कि एक Business, एक Startup, एक एंटरप्रेन्योरशिप की जर्नी की तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं, उन्हें किस तरह की एडवाइस देंगे आप?
बिल्कुल, तो सबसे पहले तो मैं सबको इंकरेज करूंगा कि या तो आप Startup करो या आप Startup को ज्वाइन करो, क्योंकि ये जो रेवोल्यूशन है ये देश को हमारे आगे ले जा सकता है। तीन चीज के लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा लोग को और इंकरेज करूंगा। सबसे पहले आप प्रोडक्ट्स और प्लेटफॉर्म्स और सॉल्यूशंस बनाएं जो कि लोगों को चाहिए, और उसमें जितना टेक्नोलॉजी आप यूज कर सकते हो ये, आ, तो वो अच्छी बात होगी, उससे आप कुछ डिसरप्टिव कर पाओगे। लेकिन आप कस्टमर को जो चाहिए सबसे पहले वो सॉल्व करोगे तो आपको रेवेन्यू मिलेगा और कस्टमर आपको यूज करेगा। सेकंड, आप अगर प्रॉफिटेबल Business मॉडल बनाओ जहां पर <clears throat> आप डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट लाओ जो कि कस्टमर को चाहिए, उसके लिए आपको वो एक वैल्यू, एक भाव देगा। और तीसरा मेरा जो रिक्वेस्ट है कि इंडिया को आप आगे ले जाओ, इंडिया को वर्ल्ड के वर्ल्ड के फ्रंट पे लाओ, आत्मनिर्भर बनाओ भारत को, अच्छे इंडियन प्रोडक्ट्स को यूज करो, सर्वोत्तम बनाओ भारत को। ये तीन मेरे रिक्वेस्ट होंगे और एडवाइस होगा to people who want to join the startup world.
बिल्कुल रोहन रोहन बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमसे बातचीत करने के लिए और इतनी अच्छी बातचीत और हमारे व्यूअर्स को Startup से जुड़े आपके मंत्र भी समझाने के लिए। Thank you so much. Startup Mantra के आज के एपिसोड में जहां हम टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की बात कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी ने पिछले कुछ सालों में अपने पंख फैलाए हैं और उसमें लगातार कई सारे स्पेसेस, कई सारे सेगमेंट्स हैं जो कि टेक्नोलॉजी की मदद से आगे भी बढ़ते हुए दिखे हैं। और ऐसी एक इंडस्ट्री है गेमिंग इंडस्ट्री, और गेमिंग इंडस्ट्री के गियर्स भी शिफ्ट होते हुए पिछले कुछ सालों में देखने को मिले हैं। क्या कुछ नहीं बदला, डिमांड में भी बढ़ोतरी देखने को मिली है। ऑनलाइन गेमिंग का क्रेज़ लगातार बढ़ता हुआ दिखा है। एंटरटेनमेंट और सोशल इंटरैक्शन है जो कि काफ़ी हद तक कार्ड्स प्ले आउट कर रहे हैं और इसी के चलते हम देख रहे हैं कि ये इंडस्ट्री में भी चार चांद लगे हैं। तो आइए leading mobile gaming company Nazara technology के मैनेजमेंट को हमारे साथ जोड़ते हैं और उनसे बात करते हैं कि गेमिंग इंडस्ट्री में इस वक्त कौन से ग्रोथ फैक्टर्स दिख रहे हैं, आगे की डेवलपमेंट स्टोरी कैसी होगी। नज़ारा टेक्नोलॉजीज के फाउंडर और सीईओ नीतीश मित्रसेन हमारे साथ अब जुड़ गए। नीतीश, शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, अपना समय देने के लिए। सबसे पहले तो आपने एक कमेंट किया था कि online gaming industry set to explode in India, in fact gaming industry set to explode in India. बताइए इस वक्त कौन से ग्रोथ ड्राइवर्स आपको लगते हैं जो कि इस इंडस्ट्री के लिए काम आ रहे हैं?
इंडिया में तीन चार चीज़ का प्रोग्रेस काफ़ी हुआ है पिछले कुछ सालों में। एक तो मोबाइल फ़ोन्स जो आज के दिन एंड्रॉयड फ़ोन, स्मार्टफोन सबके पास है, सारी कंट्री में हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस ऑफ यूजर्स के पास है। उससे क्या है, लोग गेम्स अपने मोबाइल पे तुरंत खेल सकते हैं। दूसरी बात, जो मोबाइल डेटा है वो काफ़ी फास्ट हो गया है, दुनिया में सबसे चीपेस्ट मोबाइल डेटा एक्सेसिबल है, तो वो एक बहुत फायदेमंद चीज़ है। और तीसरी बात है जो अपना डिजिटल पेमेंट इकोसिस्टम इंडिया में, वो भी काफ़ी प्रोग्रेस हुआ है और इससे मोनेटाइजेशन ऑफ गेमिंग काफ़ी हो सकता है। सो इन तीनों चीज़ को लेके और इसके साथ जो अपने इंडिया में यूथ डेमोग्राफिक्स है, यंगस्टर्स को काफ़ी शौक है गेमिंग का, ये सब चीज़ें देखकर जो एंटरप्रेन्योर्स अभी आ रहे हैं अलग अलग आइडियाज़, नए नए आइडियाज़ लेके, ये सब देख के गेमिंग में काफ़ी प्रोग्रेस ऑलरेडी हो रहा है और मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में इससे कुछ टेन एक्स जैसा होने की अंदाज़ा है।
आ, लेकिन साथ ही आपके Business की अगर बात करें और लेटेस्ट एक्विजिशंस की जहां हम बात करें, नेक्स्ट वेव में आपने एडिशनल स्टेक परचेज भी किया है, इस पर आप अगर कोई रोशनी डालना चाहें, आपके आने वाले दिनों में एक्विजिशन प्लान्स क्या हैं और इस एक्विजिशन से आप किस तरह की स्ट्रैटेजी बना रहे हैं?
जरूर। नेक्स्ट वेव का एक बहुत पॉपुलर गेम है क्रिकेट पे, उसका नाम है वर्ल्ड क्रिकेट चैंपियनशिप। ये गेम, ये फ्रेंचाइज इतनी अच्छे तरीके से एस्टेब्लिश्ड है कि इसमें आने वाले दिनों में बहुत ग्रोथ आ सकती है, बहुत तरक्की आ सकती है, इसलिए हमने हमारा स्टेक इस कंपनी में बढ़ाया है। इसके अलावा नज़ारा काफ़ी एक्विजिशंस एक्टिवली देख रहे हैं, जो हमारे गेमिफाइड लर्निंग स्पेस है, ई स्पोर्ट्स का स्पेस है, skill based real money gaming का स्पेस है। हम इन सारे ही सेक्टर्स में काफ़ी कंपनीज के साथ डायलॉग में और जरूर आने वाले महीनों में कुछ ना कुछ अनाउंसमेंट्स एक्विजिशंस की तरफ करेंगे हम।
नीतीश, साथ ही सरकार का भी ये मानना है कि gaming ecosystem, online gaming ecosystem जो है बेहद ज़रूरी है और एक इंटीग्रल पार्ट है, क्योंकि इंडिया का गोल है डिजिटल इकोनॉमी को वन ट्रिलियन डॉलर तक ले जाने का, और इसमें ऑनलाइन गेमिंग इंडस्ट्री एक बहुत बड़ा रोल साबित हो सकता है और बहुत बड़े रोल के तौर पर कंट्रीब्यूट कर भी रहा है। आपको क्या लगता है करंट स्टेटस जो ऑनलाइन गेमिंग रूल्स का है उस पर अगर आप अपनी राय, अपना आउटलुक देना चाहें और कोई डिमांड अगर आप गेमिंग इंडस्ट्री के लिए हमारे माध्यम से करना चाहें?
जरूर। आई थिंक डिमांड के पर्सपेक्टिव से तो जो हम काफी महीनों से, सालों से बोल रहे हैं कि ये इंडस्ट्री को रिकग्नाइज करनी चाहिए और clarity of operations, regulatory clarity, taxation clarity आनी चाहिए, because ये इंडस्ट्री इंडिया के लिए बहुत बड़ी बन सकती है, एक्सपोर्ट रेवेन्यूज काफी ला सकती है, डोमेस्टिक मार्केट में काफी रेवेन्यूज जनरेट कर सकती है। और अच्छी बात यह है कि स्पेशली पिछले अगले आप एक दो साल में देखेंगे तो गवर्नमेंट ने काफी स्टेप्स चालू कर दिया लेना, जैसे ऑनलाइन टीडीएस का इस बजट में जिक्र हुआ, उसके बाद अमेंडमेंट में काफी क्लैरिटी आई है उसको लेके। मिनिस्ट्री ऑफ आईटी एक सेंट्रल लेवल पे गेमिंग का फ्रेमवर्क बना रही है, uh, हाल में इशू भी कर रहा है। तो गवर्नमेंट अभी इसको काफी सीरियसली ले रही है इस इंडस्ट्री को, और जो इंडस्ट्री की डिमांड थी वो काफी एक्टिवली करते जा रही है।
टैक्सेशन जो है ऑनलाइन गेमिंग इंडस्ट्री पर, उसके पर आपके व्यूज़ क्या हैं?
ऑनलाइन टीडीएस जो है उसमें तो काफी क्लैरिटी ऑलरेडी आ गई है। आई थिंक जी जीएसटी को लेके स्पेशली जो skill based real money gaming है वो जीएसटी 18% होएगा, 28% होएगा, किस पे लागू होएगा, उसमें अभी भी थोड़ी अनक्लैरिटी है। और एक जो जीएसटी काउंसिल है वो इस पे काफी सोच विचार कर रही है कुछ महीनों से। जून में एक और मीटिंग है, शायद उसमें क्लैरिटी आए या होपफुली तुरंत इस कुछ महीनों में उसमें क्लैरिटी आ जाए।
नीतीश, इन दिनों हम जहां टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की बात करें, कई सारी नई चीज़ें हैं जो कि सामने आई हैं, like chat GPT, artificial intelligence, और ये सारी चीज़ों के पर कहा यह जा रहा है कि एक नेक्स्ट मूव या नेक्स्ट लेवल ऑफ रेवोल्यूशन साबित हो सकती है ये सारी चीज़ें।
एआई गेमिंग और एजुकेशन में किस तरह का इम्पैक्ट लेकर आएगा आपके हिसाब से?
काफ़ी प्रोग्रेस हुआ है कुछ महीनों में, तो इसको काफ़ी पॉपुलैरिटी भी मिली है, जो जनरेटिव एआई बोलते हैं, चैट जीपीटी को लीजिए, ग्राफिक्स में मिड जर्नी को लीजिए, और इसमें गेमिंग में काफ़ी इम्पैक्ट आ रहा है बिकॉज अब गेमिंग में आप जो इमेजेस बनाते हैं, ग्राफिक्स बनाते हैं, विजुअलाइजेशन बनाते हैं, वो फाइव एक्स फास्टर बना सकते हैं, फाइव वन फिफ्थ कॉस्ट में बना सकते हैं और बहुत सारे क्रिएटिव ऑप्शंस इन टूल्स से निकाल सकते हैं। तो एक बहुत तेज़ी से एआई आ रहा है हमारे नॉर्मल ज़िंदगी में और गेमिंग में भी काफ़ी इम्पैक्ट आ रहा है। सिमिलरली जो एडटेक है, एआई लर्निंग एक काफ़ी पॉपुलर होने वाला है, काफ़ी पर्सनलाइज लर्निंग हो सकती है बिकॉज एआई के वजह से one on one personal personalisation of learning हो सकती है। सो वो एक बहुत बड़ी सनराइज इंडस्ट्री होने वाली है। सो एआई से काफ़ी प्रोग्रेस होने वाला है अक्रॉस मेनी सेक्टर्स और हमारे इंडस्ट्री में भी होएगा।
आखिरी सवाल आपके फाइनेंशियल्स पर, Q4 के नतीजे अभी हाल ही में आए और शानदार आउटस्टैंडिंग सेट ऑफ नंबर्स। अगर मुनाफे के फ्रंट पर देखें अठारह परसेंट की बढ़त और रेवेन्यूज ऑलमोस्ट 65 परसेंट के आप मुंह देख रहे हैं। स्ट्रेंथ कहाँ से आती हुई दिखी और आने वाले क्वार्टर्स के लिए आपकी स्ट्रैटेजी क्या है?
जरूर, हमारे सारे ही गेमिंग आईपीज जो है काफ़ी अच्छे करे, सारी टीम्स ने अच्छा काम करा है और हमें काफ़ी ग्रोथ आई है। हमारा पूरे साल का नंबर अगर आप देखेंगे नज़ारा का तो 75% रेवेन्यू ग्रोथ आई है। ये ये एफ वाई ट्वेंटी थ्री पहला साल है जो जिसमें हमारी कंपनी ने हज़ार करोड़ से ज़्यादा एनुअल रेवेन्यू करी है। 1091 करोड़ की रेवेन्यू आई हमारी और हम प्रॉफिटेबल कंपनी है। 109 करोड़ का एबिटा ये साल पोस्ट करा है। तो एक फाउंडेशन हमारा काफ़ी स्ट्रांग है, कंपनी का कैश फ्लो स्ट्रांग है। कंपनी के पास मार्च एंडिंग में 600 करोड़ से ज़्यादा कैश है। तो फाउंडेशन हमारी कंपनी का काफ़ी स्ट्रांग है और इस पे हम लोग काफ़ी नए एक्सपेरिमेंट्स, नए एक्विजिशंस और नए बिजनेसेस बनाते जाएंगे।
नीतीश, शुक्रिया हमारा आपका समय हमें देने के लिए और ऑफ कोर्स हम उम्मीद यही करते हैं कि online gaming industry, gaming industry में जो रेवोल्यूशन है, जो डेवलपमेंट है, एडवांसमेंट है, वो इसी तरह से आगे बढ़ता रहे और आपके कारोबार के लिए भी फ़ायदेमंद साबित हो। शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।
Thank you.
Startup फटाफट में हफ्ते भर में Startup की दुनिया में जो बड़ी खबरें आई वो हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। आइए करते हैं आज की शुरुआत और शुरुआत यूनिकॉर्न्स की खबर के साथ। जी हाँ, यूनिकॉर्न्स में इस वक्त नौकरियों को लेकर या फिर कह सकते हैं कि एम्प्लॉयज़ की सिक्योरिटी को लेकर काफ़ी सारे सवाल हैं और इसी के चलते ताज़ा खबरें ये आई हैं कि 24 Startup कंपनियां जो कि यूनिकॉर्न हैं उसमें एम्प्लॉयज़ नई जॉब्स तलाश रहे हैं। जी हाँ, इन जॉब्स सर्च के पीछे के रीजंस हैं, फिलहाल जो बन, बन रही जॉब इनसिक्योरिटीज़ हैं, पॉसिबल लेऑफ्स की जो खबरें आ रही हैं और मार्केट में इस वक्त जो चैलेंजेस नज़र आ रहे हैं, इसके चलते यूनिकॉर्न में काम कर रहे हैं एम्प्लॉयज़ को अपनी जॉब्स को लेकर सिक्योरिटी महसूस नहीं हो रही और इसी के चलते इस वक्त यूनिकॉर्न्स ज़्यादातर जो हैं उसके एम्प्लॉयज़ नई जॉब्स खोज रहे हैं। लेकिन इसी के साथ एक कनेक्टिंग खबर ये भी है कि आ, आ, जो एम्प्लॉयज़ अपनी जॉब ढूंढ रहे हैं उनके लिए चैलेंजेस काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं, ख़ासतौर से वो एम्प्लॉयज़ जो कि एग्जीक्यूटिव लेवल पर अपनी जॉब्स तलाश रहे हैं, क्योंकि इन्फ्लेटेड पे हैं, उनके पैकेजेस काफ़ी ज़्यादा और इसी के चलते वो नई जॉब सर्च में एक चैलेंज फेस कर रहे हैं। प्रोफेशनल्स जो कि काफ़ी बड़ी सैलरी ड्रॉ कर रहे हैं, जो काफ़ी बड़े ऊंचे लेवल्स पर हैं, उनके लिए नई जॉब्स तलाशना मुश्किल भी हो रहा है और नई जॉब्स जहां पर उन्हें मिल भी रही है वहां पर भी उन्हें अपने पैकेजेस में शार्प कट्स भी देखने पड़ रहे हैं। तो क्लियरली ये कनेक्टिंग फैक्ट है जो कि स्टार्टअप्स के लिए इस वक्त जो प्रिवेलिंग जॉब मार्केट है उस पर नजर आ रहा है। आगे बढ़ते हैं और आपको बता दें कि प्यूमा जो कि जानी मानी कंपनी है उसके तीन एग्जीक्यूटिव्स ने इस्तीफा दे दिया है। अमित प्रभु जो कि प्यूमा के सीएफओ हैं, अतुल बजाज जो कि हेड ऑफ सेल्स है कंपनी के और अभिषेक गांगुली जो कि एमडी हैं, तीनों ने इस्तीफा दिया है और ये अपने नए वेंचर या अपने नए स्टार्टअप से अपने नए बिजनेसेस को शुरू करने के लिए प्यूमा को छोड़ रहे हैं। अब आपको एक और खबर बताते हैं, ओएनडीसी जो कि पूरे हफ्ते काफ़ी हद तक चर्चाओं में रहा। Open network for digital commerce, digital commerce में एक नया टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट होता हुआ दिखा और ओएनडीसी की खबर के साथ साथ ये भी आ रहा था कि जो एग्जिस्टिंग प्लेयर्स हैं डिजिटल कॉमर्स में उनके लिए एक थ्रेट साबित हो सकता है। और इसी खबर के चलते ड्यूरिंग द वीक हमने जोमैटो के स्टॉक प्राइस में एक बड़ी गिरावट भी देखी। ड्यूरिंग द वीक इन्हीं खबरों ने राउंड्स किए और इसी के बाद कुछ ब्रोकरेज रिपोर्ट्स भी आना शुरू हुए, क्योंकि ये खबर मिल रही थी कि ओएनडीसी अगर डेवलप हो जाता है, अच्छा खासा डेवलप हो जाता है, तो फिर एग्जिस्टिंग जो प्लेयर्स हैं डिजिटल कॉमर्स में जोमैटो स्विगी के लिए एक थ्रेट साबित हो सकता है। लेकिन ताज़ा मोतीलाल ओसवाल की रिपोर्ट ये है कि ये कहती है कि जोमैटो के लिए या फिर ऑनलाइन इस वक्त जो एग्जिस्टिंग प्लेयर्स हैं उनके लिए ये थ्रेट तभी होगा अगर ओएनडीसी मीनिंगफुली स्केल अप होगा, और ये काफ़ी जल्दी होगा कहना कि ओएनडीसी इस वक्त स्केल अप हुआ है या नहीं, क्योंकि ये इनिशियल स्टेज है। अब क्विकली आपको बताते हैं दो कंपनियां जो कि स्टार्टअप जगत से जुड़ी हुई है उनके नतीजे आते हुए देखिए, नज़ारा टेक्नोलॉजीज और पेटीएम, दोनों कंपनियों के नंबर्स पॉजिटिव थे। अच्छे नंबर्स नज़ारा टेक्नोलॉजीज के, जहां पर प्रॉफिट में ऑलमोस्ट 92% के अपमूव देखने को मिले और बिक्री के आंकड़े में रेवेन्यूज में भी 65% के अपमूव दिखे। गेमिंग इंडस्ट्री की जानी मानी कंपनी अब लिस्टेड प्लेयर भी है और नतीजे काफी अच्छे आते हुए दिखे। एक और लिस्टेड प्लेयर पेटीएम के भी नंबर्स आए, नंबर्स पॉजिटिव कहे जाएंगे क्योंकि घाटा इनका घटता हुआ दिखा। शार्पली 168 करोड़ के लॉसेस जो है वो नैरो होते हुए देखने को मिले और करंट नंबर जो है 168 करोड़ पर पोस्ट होता हुआ दिखा। तो घाटा है लेकिन घाटा लगातार तिमाही दर तिमाही घट रहा है, विच इज अ पॉजिटिव. और साथ ही रेवेन्यू यानी कि कंपनी की आय में बढ़ोतरी है बावन परसेंट की देखने को मिली। और कंपनी के मैनेजमेंट विजय शेखर शर्मा ने पाथ टू प्रॉफिटेबिलिटी पर अपना कन्विक्शन और कॉन्फिडेंस भी जताया। तो ये है स्टार्टअप फटाफट आपके लिए।
और इसी के साथ Startup Mantra में इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आज का जो थीम टेक्नोलॉजी का था वो आपको पसंद आया। अगले हफ्ते फिर एक नया थीम, फिर कुछ नई इंटरेस्टिंग बारीकियां Startup को लेकर वापस आपके लिए लेकर आएंगे। आप बने रहें ET Now Swadesh के साथ। नमस्कार।